नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maha IndraJal में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि दीपावली से पहले घर से ऐसी कौन-कौन सी वस्तुएँ हैं जिन्हें आपको अवश्य ही निकाल देना चाहिए ताकि लक्ष्मी माता की कृपया आपके घर के ऊपर स्थायी रूप से बनी रहे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जो बातें बताएँगे आपको हो सकता है बहुत ही साधारण सी लगे, लेकिन दोस्तों यदि आप इन बातों को फॉलो करते हैं, इन बातों को अपनाते हैं, तो दोस्तों निश्चित रूप से धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपया आपके घर परिवार के ऊपर हमेशा बनी रहेगी। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं ऐसी कौन-कौन सी वस्तुएँ हैं जिनको आपको दीपावली से पहले ही निकाल देना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले तो आप इस बात का ध्यान रखें कि यदि आपके घर में पुराने कपड़े हों जो आप यूज नहीं करते हैं, या फटे पुराने कपड़े हों जो फट चुके हों और यूज नहीं किए जाते हों, तो दोस्तों इन सभी कपड़ों को आप अपने घर से निकाल दें, किसी भिखारी को, किसी कोढ़ी को, किसी भी गरीब व्यक्ति को दान कर दें। दोस्तों अक्सर क्या होता है कि हम जो कपड़े नहीं पहनते हैं, पुराने हो चुके होते हैं, उन्हें हम गठरी बनाकर ही गांठ बांधकर अपने घर में रख देते हैं। तो दीपावली से पहले जितने भी पुराने कपड़े हैं आप उन सबको निकाल कर दान करते हैं। इससे आपके घर का जो वास्तु दोष है वो शुद्ध होगा और लक्ष्मी माता की स्थायी कृपया आपके घर के ऊपर होगी। दोस्तों अगली महत्वपूर्ण बात, दोस्तों यदि आपके घर में देवी देवताओं की खंडित मूर्तियां हैं, गणेश जी की, शिव जी की या किसी भी अन्य देवी देवता की खंडित मूर्ति हैं, तो आप उनको किसी मंदिर में दे आइए। दोस्तों ध्यान रखना है, जो शिवलिंग है, शिवलिंग कभी भी खंडित नहीं माना जाता है। तो शिवलिंग को छोड़कर अन्य जितनी भी मूर्तियां हैं या फोटोएं हैं जो कि खंडित हो चुकी हैं, उनको आप पास के किसी मंदिर में दे आएं या आप उनको जल प्रवाह कर दें। तो ऐसा करने से आपके घर में जितनी भी समस्याएं हैं वो दूर हो जाएंगी। जैसे बनते हुए काम में रुकावट आ जाती है तो वो नहीं होगी। तो इस बात का आप ध्यान रखें, दीपावली से पहले आप ये कार्य जरूर करें। दोस्तों यदि आपके घर में छत के ऊपर गंदगी है तो आप उसको साफ करें, छत को बिल्कुल साफ सुथरा रखें। कुछ लोग अपने घर में छतों के ऊपर स्टोर रूम बना लेते हैं और उस स्टोर रूम में घर का जितना भी फालतू का सामान होता है वो सब जमा करते रहते हैं। तो होता क्या है कि जो छत होती है, जो स्टोर रूम होता है, वो कूड़ा घर बन जाता है। तो दोस्तों ऐसा ना करें, दीपावली से पहले जो आपका स्टोर रूम है, चाहे वो नीचे हो और खासकर छत के ऊपर का जो स्टोर रूम है उसे आप बिल्कुल साफ कर दें। छत के ऊपर बिल्कुल भी फालतू का सामान, कचरा नहीं होना चाहिए। दीपावली से पहले अपनी छत को बिल्कुल साफ सुथरा कर दें, इस बात का ध्यान रखें।
दोस्तों, यदि आप जेब में पर्स रखते हैं और आपका पर्स फटा हुआ है तो दीपावली से पहले आप नया पर्स ले आइए। और दोस्तों, हो सके तो पर्स में आप लक्ष्मी माता की फोटो रखें, यह बहुत ही शुभ माना जाता है। इससे माना जाता है कि लक्ष्मी माता की कृपा आपके ऊपर हमेशा बनी रहेगी। दोस्तों, यदि आपकी तिजोरी टूट गई है तो आप नई तिजोरी ले आइए। और दोस्तों, अपनी तिजोरी में आपको कुछ आपको हम सामग्री बता रहे हैं, ये सामग्री आप धनतेरस वाले दिन अवश्य खरीद लें। इनमें से एक या एक से अधिक सामग्री और अपनी तिजोरी में आप अवश्य रखें। दोस्तों, सुपारी, श्रीयंत्र, पीली कोड़ी, दक्षिणावर्ती शंख या कुबेर यंत्र, इनमें से कोई एक या एक से अधिक वस्तु जो भी आपको आसानी से मिल जाए वो आप अपनी तिजोरी में अवश्य रखें। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, इसके बाद यदि आपके घर में जो नग होते हैं, जो स्टोन्स होते हैं, जैसे कि नीलम, पुखराज, पन्ना या कोई भी और जो स्टोन है जो कि आप नहीं पहनते हैं, हो सकता है कभी आपने कोई अंगूठी बनवाई हो किसी स्टोन की और वो जो अंगूठी है वो आपने आपको सूट नहीं करी हो और आपने उतार कर रख दी हो घर में कहीं या किसी और सदस्य ने, तो इस प्रकार के जो स्टोन्स है या स्टोन से जड़ी हुई अंगूठियां हैं या कोई ताबीज हो, कोई लॉकेट हो जो आप यूज नहीं करते हैं, तो दोस्तों ऐसी सभी सामग्री को आप किसी सुनार को या कहीं पर जहां पर भी वो बिकती हैं आप उनको बेच आइए। क्योंकि ऐसी जितनी भी सामग्रियां हैं वो आपके घर में जब तक रहेंगी तो वो आपके घर में नेगेटिव वाइब्रेशन को फैलाएंगे। क्योंकि मान लीजिए आपने कोई अंगूठी ली, कोई आपने स्टोन लिया और स्टोन आपको सूट नहीं किया, आपने उसको उतार दिया, तो जब स्टोन आपको सूट नहीं करेगा तो जब तक आपके घर में रहेगा आपके घर में भी वो नेगेटिव एनर्जी को ही फैलाएगा। तो ऐसी जितनी भी चीजें हैं जो आपको सूट नहीं करी थी उनको भी आप ध्यान रखें, सोचिए, आप आप याद कीजिए कि ऐसी कौन कौन सी चीजें आपके घर में हैं जो आपको सूट नहीं करी थी, तो आप उनको तुरंत बेच दीजिए, अपने घर से निकाल दीजिए। दोस्तों, जितने भी टूटे फूटे वस्तुएं हैं आपके घर में, हो सकता है टूटे फूटे बर्तन हो, कोई कांच के जो कप होते हैं या गिलास होते हैं उनके साइडें टूट जाते हैं, किनारे टूट जाते हैं। तो ऐसे जितने भी बर्तन हैं जिनके साइड टूट गई हैं या टूट फूट गए हैं, कहीं से खंडित हो गए हैं, ऐसे सभी बर्तनों को या वस्तुएं हैं आप इन सबको अपने घर से निकालकर दीपावली से पहले ही फेंक दीजिए। दोस्तों, अगर आपके घर में घड़ियां बहुत ज़्यादा हैं, हर कमरे में घड़ी होती है, कई घरों में हर घर हर कमरे में ही एक एक घड़ी होती है, तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि उनमें से कुछ घड़ियां बंद हो जाती हैं, या तो उनका सेल खराब हो जाता है या घड़ी खराब हो जाती है। तो दोस्तों अगर सेल खत्म हो गया, सेल वीक हो गया, तो आप सेल बदल दीजिए सभी घड़ियों के, सभी घड़ी चलती हुई होनी चाहिए। और अगर कोई घड़ी ही खराब हो गई है तो आप उस घड़ी को निकाल कर अपने घर से बाहर जो कचरे का डब्बा है उसमें फेंक दीजिए।
क्योंकि वो घड़ी किसी काम की तो है नहीं, जब तक घर में रहेगी नेगेटिव एनर्जी को ही फैलाएगी। आपके घर की जो आर्थिक उन्नति है उसमें रुकावट पैदा करेगी। घड़ी के रुकने का मतलब होता है तरक्की का रुक जाना। तो जिन घरों में बंद घड़ियां या रुकी हुई घड़ी होती है, उन घरों की जो आर्थिक उन्नति होती है वो रुक जाती है। इसलिए दीपावली से पहले जितनी भी बंद घड़ियां हैं या खराब घड़ियां हैं, उनको या तो चालू कीजिए और खराब है तो उसको बाहर फेंक दीजिए। दोस्तों, इसके बाद बात करेंगे कुछ वास्तु से जुड़ी हुई तस्वीरों की। दोस्तों, कुछ लोग अपने घर में ताजमहल की फोटो लगाते हैं, लेकिन दोस्तों आप जानते ही हो कि ताजमहल जो है एक मकबरा है। तो यदि आप ताजमहल की फोटो घर में लगाएंगे, यानी मकबरे की फोटो घर में लगाएंगे, तो उससे घर में मनहूसियत फैलेगी। तो ताजमहल की फोटो घर में ना लगाएं, इससे नेगेटिव एनर्जी, मनहूसियत घर में आएगी। डूबता हुआ जहाज, ऐसी फोटो ना लगाएं, जैसे टाइटैनिक एक फिल्म आई थी कुछ समय पहले, तो लोग अपने घरों में टाइटैनिक की उन्होंने कैलेंडर या फोटो लगा ली थी। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल ना करें। झरना या फव्वारा, ऐसी फोटो ना लगाएं, क्योंकि झरना या फव्वारे की फोटो लगाने का मतलब होता है कि आपका जो पैसा है, आपका जो धन है, वो पानी जैसे बहता है ऐसे बह जाएगा, यानी खर्चे आपके बहुत बढ़ जाएंगे, नुकसान आपका ज़्यादा होगा। तो झरने की, फव्वारे की फोटो, जंगली जानवरों की फोटो आप घर में ना लगाइए। और जो कांटेदार पौधे होते हैं, कैक्टस का, नागफनी का, ऐसी पौधे, ऐसी फोटो में घर में ना लगाइए। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, यदि आपके घर में कोई अलमारी है और वो उसका जो दरवाजा है वो बार बार खुल जाता है, यानी जो लॉक है वो खराब हो गया है अलमारी का, अलमारी बंद नहीं हो पाती है, बार बार खुल जाती है, तो आप उसको ठीक करवाइए। अगर आपकी आदत है कि आप अलमारी को खुला छोड़ देते हैं तो आप इस आदत को छोड़ दीजिए। अलमारी को कभी भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। घर में कोई सी भी अलमारी हो, चाहे गोदरेज की अलमारी हो, चाहे कोई दूसरी अलमारी हो, अलमारी को हमेशा बंद रखना चाहिए। इससे आपके बनते हुए कार्य बिगड़ने लगते हैं और कार्यों में रुकावट आने लगती है। तो आप इस बात का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, घर में अभी जैसे दीपावली आने वाली है तो सब लोग अपने घरों में साफ सफाई कर रहे हैं। तो दोस्तों, घरों में मकड़ी का जाला बिल्कुल भी ना लगने दें। घर में आप सफा साफ सफाई तो करेंगे ही, तो मकड़ी मकड़ी का जो जाला होता है उसका विशेष ध्यान रखें। मकड़ी का जाला घर में बिल्कुल भी ना लगने दें। दोस्तों, यदि आपके घर में सोफा, कुर्सी, टेबल, ये सब चीज़ें हैं जो कि अक्सर घरों में होती ही हैं, तो दोस्तों यदि आपका सोफा कहीं से कटा फटा है तो उसको रिपेयर करवा लीजिए। कुर्सी, मेज, स्टूल, इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं जो टूटी हुई हैं उनको आप रिपेयर करवा लीजिए। अगर आप रिपेयर नहीं करवा सकते तो आप उनको बेच दीजिए, किसी को दे दीजिए या आप उनको जला दीजिए। लेकिन टूटी फूटी हुई चीज़ें, टूटा फूटा हुआ जो फर्नीचर है वो घर में नहीं होना चाहिए, तो उनको आप निकाल दें।
और दोस्तों, अंतिम बात, यदि आपके घर में जो पानी की टंकियाँ हैं, यदि वो टपकती हैं, उनमें से पानी टप टप करके बहता है तो आप उनको दीपावली से पहले ही ठीक करवा लीजिए, क्योंकि पानी का जो टपकना है वो भी सही नहीं माना जाता, वास्तु दोष पैदा करता है घर में। तो दोस्तों, ये हमने आपको कई चीज़ें बताई हैं, आप इन सभी बातों का ध्यान रखें, इन सब बातों को नोट कर लें और एक एक करके अपने घर में जितनी भी ये प्रॉब्लम्स हैं, जितनी भी समस्याएं हैं, उनको आप दूर करें, क्योंकि ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो माता लक्ष्मी को हमारे घर में आने से और उनको स्थायी रूप से हमारे घर में वास करने से रोकती हैं। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। और दोस्तों, हमारे चैनल में कई प्रकार की हमने साधनाएं और टोटके दिए हुए हैं लक्ष्मी माता को प्रसन्न करने के, तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और जो हमने अन्य वीडियोस बनाई हैं आप वो जरूर देखें, ताकि लक्ष्मी माता की कृपया आपके घर परिवार के ऊपर हो और स्थायी रूप से लक्ष्मी माता आपके घर में वास करें और आपके घर में धन की देवी लक्ष्मी का कभी भी अभाव न रहे। दोस्तों, आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, आपके जीवन में हमेशा लक्ष्मी माता की कृपया बनी रहे और आप सुख समृद्धि से परिपूर्ण रहें। इन्हीं कामनाओं के साथ दोस्तों हमें इजाजत दीजिए। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को अधिक से अधिक लाइक और शेयर जरूर करें। जय माता दी।